विमारी हुई कम जब दर्वाजे बंद हुए दवाहियों के खर्चे थब से कम हुए सभी परिवारों के हजारों रुपे बच गए जिन्दगी भी बची और पैसे भी समगे भाईये? हाँ, यहाँ दर्वाजा बंद रखेगा हर कोई हर रोज हमेशा भारत के घरगा में शौचाले खुला अब खुले में जाना बंद रखोद दर्वाजा बंद और याद रहे शौचाले का इस्तमाल और उसकी देख रहे हर कोई हर गोज हमेशा मस ठीक्ष तिमाई में वचने बूचास ओ लड़का शास वारिया कि अधिक्ष ठीक्ष फेक्ष्ण में श्युक्ष्ण करने ओर लुटेवरें निए घ्रवर्स सब्सक्राण नहां रंखने कोने शिक्ष बनी कोश्य गरोड़ए चामस एड़ आड़ए 및 ग्चेश्ण नव बजन ताम अज़रीन आदाब, हालात हाजरा का आज का शमारा लेके हम आपके खिद्मत में हाजिर है कैंसर का लफ सुनते ही एक खौफ सतारी होता है एक बहुत ही गंबीर सुरचाल हमारे सामने है अखवारी इतलात पे अगर हम वरोसा करें तो ये समझ में आता है कि शायर ये एपेडिमिक लेवल तक पहुंच चुका है कश्मीर में कैंसर का बर्डन बहुत हद तक बढ़ चुका है अगर हम इसकी साइंटिफिक बेसिस को जाने तो लगता है कि अभी रिसरचर्स इस नतीजे पे नहीं पहुंचे है कि हम कंक्लूजन तक पहुंच जाए कि वाकी जो कैंसर इंसिदंस कश्मीर में है ये एक बहुत ही राइजिंग एक बोज है जिसके तले हमारे जो सहते आमा के इनस्शूशन्स है या जो हमारे रिसरच इनस्शूशन्स है वो दब तुके हैं ऐसा बिलकुल नहीं है इन खालात में खाल ही में एक रिपूर्ट आया कि साउथ कश्मीर में जो कैंसर इंसिदंस हैं वो बढ़ रही है और इमकानात ज्यादा हैं कि इन अलाकाजात में कैंसर की जो बीमारी है वो ज्यादा गंबीर सूरत इक्तियार करेगी जब हमने रिसरच इस के साथ साइंटिस्स के साथ और जो कैंसर से मतलिक सहते आमा के साथ जुड़े हुए हैं के टिर्शिरी केर इनस्टूशन में उनसे बात की तो ऐसा लगा कि अभी अभी ऐसा कहना बिलकुल ऐसी बात है कि अभी हम इस नतीजे पे नहीं पहुँच चुके हैं इस मौदू पे हम आज यहां बात करेंगे जो बहुत ही डिस्टिंग्विश्ट पैनल इसके लिए हमने यहां मदू किया है उनसे मैं आपको मतारिफ कराए देता हूँ मेरे साथ तश्रीफ रखे हैं डॉक्टर मौहमद मकबूल लोन साहब जो कॉडिनेटर है स्टेट इनस्टूट अफ कैंसर के और होडी है रैडिएशन अंकॉलजी स्किम्स सोरा से उनके साथ तश्रीफ रखे हैं प्रोफेसर सनाओला कुछे साब जो हेड अफ डिपार्टमेंट है रैडिएशन अंकॉलजी एसमेचस हॉस्पिटल गर्वर्मन्ट मेडिकल कॉलेज स्री नगर जनाब डॉक्टर नजीर अहमद डार साहब है जो जाने माने साइंटिस्ट हैं खास तोर पे कैंसर बीमारी से मतलिक उन्होंने इंटरनाशनल एक फेम हासिल की है बहुत सारे पेपर्स किये हैं और रिसर्च किया है आप सब का खेर मगदम है इस प्रोग्राम में जो आप डॉक्टर साहबान और साइंटिस्स साहबान हमारे साथ यहां तर्शीर वक्टे हैं पहले मैं जाना चाहूंगा डॉक्टर लॉन साब कि क्या हम ये कहेंगे कि इपर्डेमिक सूरथ हाल इक्तियार कर चुकी है क्या इतना बॉर्डिन है कि हम बहुत परेशान होने वाल हैं इस साथने में मैं पहले इस सवाल का जावब देने से पहले एक कैंसर इंसिडेंस जो हैं उसकी डेफिनिशन देना चाहता हूँ ठीक है किसी बीडिजीज को हम देखेंगे कि उसके एक साल में कितने नई केस डाइगनॉज होगे इस पर्टिक्लर पॉपुलेशन यूजिली हम बुलते हैं वाल लग पॉपुलेशन इसको बुलते हैं इंसिडेनिस ये इंसिडेन आपन बहुत सारे फैक्टिर्स होते हैं अब हमारे पास सिकिम्स में पिछले दस साल से हॉस्पिटल बेसर कैंसर आइस्ट्री है जो भी डेटा हमारे पास अवलिबल है और मैं नहीं बोल सकते हों के रीजन के है हमारे पास जो डेटा है वो अथन्टिक डेटा है तो उस हिसाब से अगर हम इंटरनेशनली इंटरनेशनल जो है सिनेरियो देखेंगे तो इंटरनेशनली एवरेज में वी सी डियाग्नोज थ्री हंडर्ड निव कैंसर पेशन पर येर पर लैक पॉपुलेशन कि एक लाक में तीन सो पेशेंट्स आपको आते हैं हर सेंसर की बीवारेज देखेंगे तो इंडिया की अगर ये एवरेज देखेंगे तो ये हंडर्ड है तो जहां तक हमारी स्टैस्टिक है स्केम्स की। जो साउनटी पर ये स्टैक्स है इस हिसाब से मैं बेस्ट आँ जो मेरे पास स्टैक्स है इस हहाब से मैं कह सकता हूँ कि कैंसर कामन है येहां ब्ध एपिडिमिक नहीं है. इससे unnaturally scared हो गया है. But having said that, जो हम पिछले 10 साल का डेटा देख रहे है, स्टैटिक्स, उससे मेरे हिसाब से और जो calculations है हमारी है, seven to ten person increase होता आ रहा है हर साल. आप समझ रहे हैं? यानि तक्रेवन पिछले तीन, चार साल का जो डेटा है, उस हिसाब से तीन सो पेशन्ट नए हम diagnose करते हैं per year. So, कहने का मतलब यह है, epidemic नहीं है, but common है, but जो हमारा अभी present scenario है, उस हिसाब से आगले एक decade में या दस साल में इसके incidence बहुत increase हो सकती है, अगर आप इस पे control या काभू करने के कोश्च ना करते हैं. या awareness हम ना फैला है, इसमा आगई कैंसर के बारे में. प्रफसर सनाला कुछे साब, चूंकि आप practitioner है, आपके पास patients आते हैं, जिनको आप diagnose करते हैं, या जिनको के काश्मी इस्टाब मेर्टल साइंस, 2004 के बार डाटा अवेलबल है, या यरली डाटा, तो मैंने देखा कि जैसे 1981, 1981 से 1990 तक, एराउंड 3000 केस वायर दियर, 90 से फिर आगर आप जाओगे 1991 से 2000 तक, so it was a bit stagnant, coming up, लेकिन 2000 onwards, 2000, 2010, now 2017, जैसे, I will give just a small example, अगर हम लेगे 2005, 2005 में total patients of cancer, शिर के इस्टाब मेर्टल साइंसे और समेट्स आपचासते total patients, so when we go to 2011, 2011, जिसका सेंसे हमारे पासे, है, around 71,000 population of this city, so we reach to 3400, जब हम गए अब 2017, so again in 2017, we reach to 5400, यानि अगर हम पहले 2005 से 2011, 2011 से 2017 तक जाएंगे, तो 2005 से 2011 तक 20% राइस, 2011 से फिर 2017 से तक 24% राइस, means is, कि जो, जाए राइस आइस, डिफिनिटी, जो जहा, जो यहा, वाइर वे वाइर वाइर क्रैस्स हमारी कहा है, अगर हम लेंगे आप्ड़ल इंसिदेंस of cancer in other states of world and so it is not so rise. So, in 2005 basically I say it is from 91 we are going to another phase from 91 we are going steady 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 and now in 2005 onwards it is exponential. So, doctor has said that we are around seventy six per lack population which is in India 100. But when we are going ten years back, it was 24 percent. So, this means we are going very high. Within two years we are catching with India if we don't do something for this disease. Okay, let me tell you. I want to add something. Like I said in 2004 or 2003, there was no registration not so much. Maybe there was a lot of time that we have not registered. But in 2004 and in 2000, I am going to say, I am going to increase. I am going to say, I am going to say, there is a lot of new cases in every year increase. And this percentage is increasing. But this could be one of the reasons. One more point which I want to add is that in Kashmir there were unique types of cancers that have happened. I say, 10-15 years before. Like Congreg cancer, like food pipe cancer. Our ABIC pattern of past 4-5 years, as per our statics, comparable to any metropolitan cities or western countries. I mean, I have to say that in females, breast cancer is number one. And in males, lung cancer. And the two cancers are lifestyle related cancers. So, that is a good way. If we believe that our lifestyle is not happening to our cancer, we will definitely have the cancer. This is a good way. We will definitely talk about it. Prof. Darça up, I will say that, Professor Darça I will say, because you have to have this national and international paper published which are specially presented to Kashmir related symptoms or causes. We will say that there are many people who have been in the same way. They have said that they have been very warm. People say they have smoked fish, which we call them, which we call them, which we call them, which we call them, से यहां पर कैंसर इंसिडेंस बड़ी हुई है कुछ लोग कहते हैं कि क्लाइमेटिक चेंज है कुछ लोग बहुत सारी बात हैं कहरें मगर यह सारा इंपरिकल है या इसको कोई रिसर्च या साइंटिफिक बेस नहीं है आप इसको सच और मफरूज है या जिसको हम मिठ वर्सिज रियलिटी के बिनात पे कहां रखेंगे प्रफसर जासाब हाँ यह बहुत इंपार्टेंट कॉच्छन आपने पोछा इससे पहले कि मैं यह इटियालजी इसको बोलते हैं रिस्क फेक्टर्स पे आऊँ जो मकबुल साहब ने कुछे सा रहे हैं कि it is we call it in the epidemiology we call it crude incidence when we talk of crude incidence it will not okay यह हमें ज्यादा information नहीं देता है crude incidence तो एक बात वो है दूसरा यह है कि crude incidence को कैसे हम useful बना सकते हैं तो वो यह है कि we have to adjust it with the age एक age standardization age adjustment करनी होती है क्योंकि हर age group में हमें देखना है कि क्या incidence है we will split whole population to different age groups उसके बाद एक picture आती है हमारी जहाँ हमें अभी हमें इस तो नारत लग रहा है कम incidence है it may or it might or it is it it can happen तो incidence वहाँ ज्यादा होगी as compared to south उसमें क्या करते हैं ते we compare populations अगर हमें नारत और south कश्मीर करना है compare we compare these two populations इनको compare करें with a reference population तो जब compare करके comparison फिर हमें यह समझ आता है कि यह incidence काम है यह ज्यादा है that is called that is a okay उसमें दो तरीके होते है एक direct age standardization और indirect होता है usually we go for we prefer direct standardization जो किसी reference population के साथ चाह Indian population ले या world population ले यह बात होई तो जैसे इसमें हम commonly बोलते हैं कि दो population हमारी हैं दो communities हैं एक में young population है तो वहाँ cycle चलाते हैं बचे हैं बाइक ज़्यादा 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 होते हैं तो दूसरी population old age population है grown अपस है cycle और बाइक काम चलाते हैं accidents काम हो जाते हैं तो इससे कुछ रिसक के साथ कुछ नहीं है it is just a structure of population इसी तरह जो हमारा यह नौरत आइंज साथ है यह जो हम incidents बोलते हैं फिर्स्ट यह कुछ it is crude incidents उसके बाद अगर कर रहेंगे क्योंकि हो सकता है वहाँ age group जो हाई जिनकी risk जादा होती है क्योंकि हर कोई cancer with age बढ़ जाता है suppose we will go for 15 years or 20 years we will get in 50,000 or 100,000 we will get one patient but when we move okay to the age group with the incidence increases तो यह मित और रेलिटी को हम कहां रखेंगे हैं यह यह मैं अभी जो यह एक यह बात है दूसरी है कि जब हमें एक तो awareness जैसे मगवल साबने बताए awareness आई हैलत conscious लोग हो गए और population size भी बढ़ रहा है 20 years से जो पहले जो इसे कुछ it साब ने बताया 95 में 2000 में population size भी बढ़ा ह है जो population 2001 2011 2021 में जो होगा so it is increasing जैसे यह है कि आज जो उनने population size लिया है और estimate लिये है वो 2011 census के लिये हैं अभी जो report आया था करेटर के दे ना टुक the estimated population size यह होई दूसरी बात तो अब यह है कि it is it is a big question for us it is a to say कहां ज्यादा रिसक है कहां काम रिसक है कहां ज्यादा incidence है कहां हमने अब यह आपके जो रिसक फैक्टर के बारे में मगबूल साब और मैंने पांच छे सिटेडिस इकठे की हैं इससे पहले शौकत साब के साथ की सिकिम्स I have been associated with the सिकिम्स from 2001 conducting lot of research and be focused on these risk factors तो उसमें उसमें यह है कि we idea we we is isophagal socamusle carcinoma is among the common cancers इसोड़ फूट पाएप जो लंग कैंसर था उससे पहले आप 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 तेकन ओवर पहले isophagal socamusle carcinoma most count है तो उसमें हमने सारे जो risk factors one by one एक huge study हमने मैंने और मगबूल साब ने conduct की है huge study after the significant size of population तो उसमें हमने यह we identified certain risk factors जैसे आपने बताए it is true saltity इस पर मैंने आपका paper पड़ा इस पर हम बात करेंगे मैं professor कुचेस आप से यह जाना चाहूंगा क्या आप समझ रहे हैं कि cancer आने वाले दिनों में हमारे यहां कश्मीर में morbidity या mortality जो है उसका एक बड़ा उसकी बड़ी वज़ा बनेगी मौत जो वाका होंगे ज्यादातर cancer क से होंगे basically जब incidence किसी cancer की बढ़ जाती है तो usually देखा गया कि mortality और morbidity वो भी increase होती है because जब cancer होते हैं हम कहते हैं अभी इस वक्त तक जो भी research हुई treatment चाहे chemo therapy, surgery, radiotherapy, so around 40% cancerous ऐसे होते हैं जिन में cure होता है 60% patients ऐसे होते हैं जो late stage में आते हैं, so they come in stage 3, stage 4 तो उन में automatically morbidity जिसको हम कहते हैं कि mode की वज़ा है वो तो automatically होता है उन में serious treatment होता है फिर palliation तो अगर awareness नहीं हुई, so awareness at the grassroots level जिसको बोलते हैं, so we have to sensitize this population about signs and symptoms, कैसे कौन से high risk groups है, कौन से जैसे डाक्ट नजीर साब ने का, कौन से causative factors है, causative factors are a difficulty but we have to create high risk groups तो जब वो होगा, so that can lead to early diagnosis, cancer को हम काम नहीं कर सकते हैं उन से, अलबत early diagnosis होगा, early diagnosis क्या होगा, अब मात कम होगी, ठीक है, मैं आपसे यह जाना चाहूँगा, आप इस पर कर लीजे बात कि यह जो facilities है, cancer patients के लिए, यहां पर लग रहा है कि चूंकि और लोड है, मुक्तलिफ communicable, non-communicable disease की वज़े से, lifestyle disease की वज़े से, खास तोर जो हमारा tertiary care hospital side है, निशूशन्स है, उनमें वो overburdened है, तो आपको लग रहा है कि जो facilities, cancer patients के लिए, वो ठीक है, और इसमें error factor कितना आप समझ रहें कि होता है, कि लोग अक्सर जो है, बाहर जाते हैं treatment के लि सिकीम को अभी recently, in fact January में, December में, population-based cancer registry मिला हुआ, approved हुआ है, so हमने start के हुआ है, हर गाओ में, हर private lab में, हर government hostel में, जाना हमारे लोग जाते हैं और data collect करते हैं, so हमें कम से कम, December 2019 तक wait करना है, we'll be able to give you the exact data, insha Allah in 2019, 2020 January, so that will be the authentic data, exactly, you know, we have social workers, we have data interoperators, we have population-based cancer, हर एक lab में, चोटी से चोटी, बड़ी से बड़ी, private clinic, government hospitals, district, subject hospitals, they are going there, so data collect कर रहे हैं, हम उस पर काम कर रहे हैं, बड़ी तेजी से, so January और February 2020 में, हम जब उसकी statistics देखेंगे, तो we'll be getting the exact, exact picture, yes, exact picture of cancer in Kashmir, okay, now so far as facilities are concerned, you see, in Kashmir we have a population of just more than 171 lakh, so as per the latest criteria, WHO and all those things, I'm talking of radiation oncology, actually we have a surgery, radiation oncology, medical oncology, and some other departments, they are available in Kashmir, मैं अपने department के बात करता हूँ कि हमारे पास latest equipment भी है, और Docs आप ने already recently commission किये है, one of the best, जो machine है, cancer treatment के लिए, but मैं अब भी ये कह रहा हूँ कि 71 lakh के लिए, दो machine है काफी नहीं है, so as per statics, we should have seven machines, but we are trying, all of us are trying, हमारे schemes में एक और latest equipment आने वाला है, inshallah by the end of this year, we will be able to commission that, so उसके बाद, सर्जीर कोई problem, I don't think there is any issue, radiation we have now equipment and we have latest equipment, मुझे लगता है, more than, less than five personal patients go out, as per my observations, data तो हमारा किसी चीज़ में लिये है, हम भसूख से नहीं कह सकते हैं, हमने इसमें पी exercise किया है, हमने data collect है, MAX से, TATA से, last year, कुछ ऐसे के कश्मेरी के दिल होग जाते हैं, तो उस हिसाब मेरे पास data है, यह HBCR related जो है, तो उस हिसाब से, just five to ten percent patients go outside for treatment, un das person ke ninety percent come back, because of three reasons, either unko waha pae, पैसा कहता है, ya wo complete treatment करना चाहते हैं, हमारे पास, they come to us to him for completion of treatment, ya khudanakhaasat, unke disease record होती है, हमारे पास है, so they get registered, चीक है, so not more than five percent, maximum ten percent patients go outside, and most of them again come back to this, so what I want to convey, is that, हमारे पास, all the facilities available है, if not hundred percent, I can say ninety-eight, ninety-nine percent, we have a shortage of equipment, we have no shortage of faculty, doctors, but we have, manpower is there, human resource we have, yes, we have machinery आपोल रहे हैं, but we have, I am telling you, we have two linear accelerators, that is, more than enough, but we need more, yeah, अपको मैं एक ये बताऊ, अब आप पेशननल operation at Sikkimis, हमने Sikkimis में टो-थज़ज़न एट से एक यह किया है, कि हम सुभा साथे साथ बचे शूरू करते हैं treatment, हमें government extra-पैसा नहीं देती है, शाम के साथ आठ नाव बाज़े तक continue करते हैं उसे हमारा क्या हुआ हमारा patient wait time एक मेने से आप एक week आ गया है और जो हमारे emergency अउकल जी अमर्जिन हो उसमें तो zero wait time है तो वे आ ट्राइंग आवर बेस्ट, government is also, हमने जो भी government को proposal के जैसे आपने पहले बाला state cancer institute, I am looking after that तो उसमें हमारा बहुत सारा equipment आ रहा है, तो मुझे लगता है एक दो साल में वोगी बी self-sक्रीज़ तो डॉक्टर डार साब आप मुझे बता दीज़े, आप चुंकि research side से है और वो बहुत important काम है, कि कितना research हुआ है, और कितना करनी की अभी जरूरत है immediately हमें एक data चाहिए, एक fact list चाहिए, ताकि हम पता कर सकें कि आखर वजुहात ये हैं, मसाइल ये हैं, हमारे इतनी लोग cancer से जूज रहें, कितना research हुआ है और कितना करना बाकी है, research side में हम कहां पर? हाँ, ये, पहले मैं ये आना चाहता हूँ, जो मकबूल सहाब ने कहा है, कि जो हमें जो, we should not be the panicky, वहां जो, जो south में है, जैसे मकबूल सहाब ने है, कि we will start getting picture from cancer register, आज तक जो data आया है, that is observational crude data, but that has a significance, जैसे अभी जो greater kashmir में आया, it reflects burden of the disease, it does not reflect some incidents or risk is there, that is okay. एक picture है, मगर पूर्शक पिक्चर नहीं है? नहीं, burden है, load है, उदर है, that is true, वह हो सकता है, मगर ये वह उस अलाके में ज्यादा risk है, वहां ज्यादा develop होगा, it may be a manifestation of some hidden factor, जैसे मैंने age है, female ratio है, कुछ ethnicity है, कुछ hereditary है, कुछ family history है, कुछ genetic है, it may not be something environmental exposure, डाइट, वह है. दूसरा यह है कि जब हम research की बात करते हैं, ये clear picture इसमें epidemiology, a strong epidemiological group होना चाहिए, हर cancer पे एक अलग से steady होनी चाहिए, बहुत बड़ा sample size होना चाहिए, बहुत एक collaborative effort होने चाहिए, वह सारे आके तो हमें एक picture आएगी, कि कौन risk factor है, कौन नहीं है, कौन strong है, relatedly, कौन weaker है, बट ये ऐसा नहीं है कि आप किसी infectious disease का हम भी test करेंगे, ये, ये microorganism है, cancer is a complex problem, बहुत सारे multiple factors work independently or in synergistic way, then induce a cancer. It is a very complex, it is difficult to identify immediately the risk factor, but there is hope, there is scope of doing lot of research, but regarding isopagel cancer, जो मकबूल साब और मैंने किये हैं, we were successful in identifying certain risk factors, which are being recognized at international level, हर जगा इनको recognition मिलने, citation आ रहे हैं, जैसे कुछ paper हमने, पहला paper हमने किया था, जो वर्ल्ड में नहीं था, contact of Kashmiris with the animals, ruminants particularly, the frequency and the intimacy, यह कहीं नहीं published हुआ था, when we published this paper, then एक और paper आया एरान से, that substantiated it. इसी तरह हमने एक और एक observation की थी, वो recently हमारा accept हुआ एक paper, जो हमारा labor class है, जो farmers है, they do extensive physical exercise, strenuous physical exercise वो करते हैं, उनमें रिस्ट जाद है, तो वर्ल्ड में यह कोई accept नहीं कर रहा हमारी hypothesis, क्योंकि मेरी एक hypothesis है, we have to dry line up to which physical activity can be beneficial, and उसके बाद हमें क्या है कि we have to see, कि उसके बाद risk बढ़ सकते हैं, it can be pro cancer, तो फिर उसके बाद कुछ paper आने लगे, अब हमारा paper भी publish हो रहा है, अब हमारा paper भी publish हो रहा है, प्रफेसर कुछे साब आपके पास यूंकि बेमार आते हैं, सारे इस मर्ज से जो मर्ज में जो मुबतला है, हमें बता दीजेगा जो pattern and distribution है, क्या आप बहुत फिक्रमन्द है, क्या आपको लग रहा कि alarming situation है, panicky situation है? अभी हम सुबह बाद में रहुन कर रहे थे, तो बिलकुल यही question हमने discuss किया, कि pattern has changed, जैसे पहले होता था कि cancer is an old age disease, पहले बोते हैं जो 50K, 60K, जैसे हम एक्जामपल करेंगे, जैसे हम एक्जामपल करेंगे, CA colon, तो पहले एल्डर एज में होता है, अब जैसे स्मोकिंग, CA lung, CA lung again, जैसे मागूल साम ने कहा, जैसे breast has become number one in ladies, and lung has become number one in men, so it is irrespective, इसमें यह नहीं कि मालब age का, तो this is a concern, that pattern of cancer, it is changing, there are many factors for that, वह factors क्या है, we have to evaluate them, तो मेरे जो नाज़िक lung का, जैसे lung हमारा क्यों ऊपर आ रहा है, एक हमारा patient गया था, Tata Memorial Hospital तो वहां somebody told him, कि कश्मी तो जनत है, लोग वहां जाते हैं यहां से यह करने के लिए, और आपको यहां आना पड़ता है cancer लेके, प्रावलिम क्या है, तो मnga, यौ फूहूँएचि कर छो पर अतिर पार आ पर दिस, एक पुरूशन, एक पूरूशन, इर पूलुशन, जाल्थमके अ dönसे मिरे फूघ कईवल deaf・्रवलिम है, तो फूफ टो ένα, जाल हों-जालोग पार फ्र्यूशन मेरे पर्यूशं और आपको लग रहा है कि खुसूसी चीज है कश्मीर के कैंसर के बारे में जो बाहर निये क्यूंकि हमें लग रहा है एक बाम जैसा है जैसे इंफेक्शिस डिजीज का एक बार जमाने में हुआ था आज हमें खुद पता नहीं हमारे पास रिसर्च डाटा नहीं है फैक्स फिगर्स उसको सपोर्ट नहीं करें मगर लग रहा है ऐसे कि ज्यादा लोग कैंसर के शकार हो रहा है कि जो हमारी स्टैक्स है यह एपडीमिक नहीं है जी बर एपडीमिक हो सकता है अप्टर टैन फिप्टी अनियरस अगर हम इसमें रोकने लगाएं रोकने लगाएं दो तीन इस्यूज हैं जो बहुत इंपार्टन एक यह कि कैंसर को ड्रेट फूल डिजीज मत कहिए प्लीज क्यूंकि कैंसर हमारी पास ट्रीटमेंट अवलेबल है और आफ और गाली सेज़ दोर्ड़ और अवलेबल कम दोर्फी अवारे थे काती सवाल पूछा था कि फैसलिटीज है व्रेटेश हैं वह पास जब मुझे कोई मैसेज है जो रॉक्टर मकबूल साब प्रॉफसर डार साब और प्रॉफसर कुछे साब ने हमारे नाजरीन के लिए कही कि ऐसा है कि अपैडमिक नहीं है मर्ज है मर्ज बढ़ रहा है अगर इस पे फारन रोक न लगाई जाए अगर हमारी एवेरनेस ना बढ़े इसके जो मौरिकात है या इसके जो रिस्क फेक्टर्स हैं उन पे रोक न लगे तो ये खुदाना खास्ता एक एपैडमिक की सूरत इख्तियार कर सकता है हमें बहुत चोकणना रहने की जरूरत है और हमें बहुत बरोसा रखनी की जरूरत है, हमारे रिसर्च यस पे जिसे परिस्क्रिटार सहब काम कर रहे है Respires मुखूल साब, दORक्ट काम कर रहे हैं और अधनोला कुछह सह ल barbecue को ट्रीट कर रहे हैं तो ये जो टीम युग है इ इन पर जादा से जादा बरोसा करें आपका बहुत-बहुत शुक्रिया आपका यहां आने का और आवारे नाजरीन को आपने बहुत आ गही फराहम की इससे में और नाजरीन आपका भी बहुत-बहुत शुक्रिया कोई भी मन्जिल कोई डगर पास हो जब रेक्सोना का साथ हो रेक्सोना रेक्सोना बैरो की शान का साथ है आप देख रहे हैं डीडी कशिर एसास कश्मीर का